कैसी रहेगी ग्रहों की चाल, कैसा रहेगा बारह राशियों का हाल, जानेंगे आज के इस वीडियो में। तो चलिए बिना देरी के शुरुआत करते हैं और जानते हैं कैसा रहेगा आज आपका दिन। मेष राशि, आज के दिन की शुरुआत थोड़ी कमजोर रह सकती है। आप अपने खर्च के लायक धन कमाने में आज कामयाब रहेंगे। साथ ही आप धन को भविष्य की कुछ योजनाओं में निवेश कर सकते हैं। जो लोग शेयर मार्केट से जुड़े हुए हैं उन्हें पूरा मामला समझकर ही धन लगाना होगा, अन्यथा आपका पैसा डूबने की संभावनाएं बनती हुई नजर आ रही हैं। वृषभ राशि, आज आप तरक्की की राह में आगे बढ़ेंगे। परिवार में किसी सदस्य को घर से दूर नौकरी के लिए आज जाना पड़ सकता है। आपको अपनी पारिवारिक समस्याओं को लेकर के कोई महत्वपूर्ण निर्णय, कोई महत्वपूर्ण कदम आज उठाना पड़ सकता है। गृहस्थ जीवन में चल रही समस्याओं को आप नजरअंदाज ना करें, अन्यथा वो और भी ज्यादा बढ़ सकती हैं। मिथुन राशि, आज अपने काम को बहुत ही सावधानी व सतर्कता से करने की जरूरत है। आपकी किसी काम को लेकर गति आज थोड़ी तेज हो सकती है। साथ ही कुछ विरोधी उसमें विराम लगाने की कोशिश कर सकते हैं। आप अपने काम को छोड़कर दूसरे के काम पर ध्यान लगाएंगे, जिस कारण समस्या हो सकती है। ऐसा करने से आपको बचना है। कर्क राशि, आज का दिन आपके लिए मध्यम रूप से फलदायक रहने वाला है। साथ ही आप अपनी संतान की सुख सुविधाओं को लेकर उन्हें कुछ चीजों की खरीद कर कर दे सकते हैं। जो लोग किराए के घर पर रह रहे हैं उन्हें दूसरे घर को ढूंढने की तलाश कर देना शुरू कर देना चाहिए। साथ ही अगर आप पार्टनरशिप में किसी काम को करेंगे तो पार्टनर आपको धोखा दे सकता है, इसलिए सावधान रहिएगा। सिंह राशि, आज का दिन आपके लिए सकारात्मक परिणामों को लेकर आएगा। आप यदि अपने बिजनेस में काम को लेकर के किसी बैंक, व्यक्ति, संस्था आदि से लोन लेना चाह रहे थे तो वो आज आपको आसानी से मिलता हुआ नजर आ रहा है। आपकी कोई मन की इच्छा पूरी हो सकती है। उसके बाद आप किसी धार्मिक स्थल पर जा सकते हैं और वहां पर पूजा, प्रार्थना, पाठ इत्यादि कर सकते हैं। कन्या राशि, आज का दिन आपके लिए खुशनुमा रहने वाला है। आपको किसी विदेश में रह रहे परिजन से कोई खुशखबरी सुनने को आज मिल सकती है। यदि आपने संतान से कोई वादा किया था तो वो वादा आपको पूरा करने का वक्त आ चुका है। ससुराल पक्ष से किसी व्यक्ति से बहुत ज़्यादा बहस हो सकती है, इसलिए इस तरह की बहस में ना पड़े क्योंकि बाद में इसका नुकसान उठाना पड़ सकता है। तुला राशि, आज का दिन आपके लिए व्यस्तता से भरा रहेगा। आप अपने बिजनेस के काम में कुछ बदलाव के कारण व्यस्त रह सकते हैं। साथ ही आप इसके साथ-साथ अपने जीवन साथी के लिए समय निकालेंगे तो अच्छा रहेगा। आप अपने काम को प्रायोरिटी दें, तभी वह समय से पूरा हो पाएगा। वृश्चिक राशि, आज का दिन विद्यार्थियों की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए अच्छा रहने वाला है। यदि उन्होंने किसी कोर्स को करने का सोच विचार किया था तो उसके लिए दिन बिल्कुल अनुकूल है। उसके लिए आज आपको स्कॉलरशिप भी मिल सकती है।
सामाजिक क्षेत्र में आपके काम को पहचान मिल सकती है, साथ ही कोई नया पद आपको आज मिल सकता है। धनु राशि, आज का दिन राजनीति में कार्यरत लोगों के लिए अच्छा रहने वाला है। साथ ही उन्हें किसी की बातों में आने से बचना होगा। अपने काम पर फोकस बनाए रखने की आवश्यकता है, इससे आपके जन समर्थन में इजाफा होगा। साथ ही आप लोगों की मदद के लिए आगे आएंगे, जिसे देखकर लोग प्रसन्न भी नजर आएंगे। मकर राशि, आज का दिन आपके लिए सोच समझकर आगे बढ़ने के लिए रहेगा। यदि परिवार में कोई सदस्य आपसे किसी बात को लेकर सलाह मशवरा करे तो आप उन्हें बहुत अच्छे से ही सलाह मशवरा दीजिएगा। सोच समझकर सलाह मशवरा देंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। साथ ही आपके परिवार में किसी मांगलिक कार्यक्रम का आयोजन होने से परिवार में व्यस्तता का माहौल भी रहेगा। कुंभ राशि, आज का दिन आपके लिए सुख सुविधाओं को बढ़ाने वाला रहेगा। आप आज दिखावे के चक्कर में ना पड़े तो बेहतर रहेगा। आर्थिक मामलों में आपको समस्याएं आ जा सकती हैं। यदि आपकी माताजी आपको कोई जिम्मेदारी देती हैं तो उस जिम्मेदारी को समय रहते आपको पूरा करने की आवश्यकता है, अन्यथा वे आपसे नाराज हो सकती हैं। मीन राशि, आज का दिन आपके लिए कठिनाइयों से भरा रहेगा। आपको किसी सदस्य की कोई बात आज बुरी लग सकती है। वह अपने मनचाहे व्यवहार के कारण कोई गलत बात भी आपको बोल सकते हैं। आप किसी बाहरी व्यक्ति के मामले में आज ना पड़े तो आपके लिए बेहतर होगा। अविवाहित जातकों के लिए विवाह का प्रस्ताव आज आ सकता है। तो दोस्तों, ये था आज का राशिफल। आपकी क्या राशि है कमेंट्स में ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें।